ये खरमास हर जब धनु राशि में सूर्य जाथे तो वही में ओला माने जाथे, एक महीना तक रथे वह खरमास हर। खरमास के मतलब ये होथे कि धनु राशि में जब सूर्य जाथे ना तो ओकर बाद तहाँ मांगलिक कार्य ला एक महीना तक बर वर्जित कर देथे। फिर ओकर बाद संक्रांति, Makar Sankranti वाला आ जाथे मकर राशि में। मकर राशि में आथे तहाँ फिर शुभ कार्य चालू हो जाथे। ओकरे नाम से ही ओला थोड़ा सा अशुभ टाइप के मानथे, खरमास कर देथे। अब खरमास मान के ही ओमा अच्छा मांगलिक कार्य वगैरह नहीं होवय। अक्सर करके वह पूस के महीना में पार होथे। वह हर हर वर्ष में धनु राशि जैसे ही आथे वो धनु राशि में ही प्रवेश करके एक महीना के रथे। अभी ए साल के हर हे तुम्हार चालू होही वह सोलह तारीख के चालू होही धनुर्मास हर, और सोलह तारीख ले चालू होके फिर पंद्रह जनवरी तक, चौदह जनवरी पंद्रह जनवरी में वह समाप्त होही। ओकर बाद फिर मांगलिक कार्य प्रारंभ हो जाही। ई बीच में एक महीना तक के खरमास के समय माने जाथे। यही समय ला ही खरमास कहते। सोलह दिसंबर ले चालू होही, पंद्रह जनवरी तक जाही।